हेलो दोस्तों, welcome back with the new video. मेरा नाम है उत्कर्ष और आज की वीडियो में मैं बात कर रहा हूँ आपसे बैंक ऑफ बड़ौदा के स्टॉक के बारे में। इसका हम लोग एक टेक्निकल एनालिसिस देखेंगे, देखते हैं कि हमें इसमें सपोर्ट जोन्स कहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और रेजिस्टेंस जोन्स कहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, जिससे आपको ये पता लग सके कि आने वाले दिनों में इसका प्राइस मूवमेंट किस तरीके का रह सकता है। अगर हम नई एंट्री बनाना चाहते हैं तो हम कहाँ पर एंटर कर सकते हैं और हम अपना टारगेट कहाँ तक लेके चल सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें जानेंगे आज की वीडियो में। तो चलिए जल्दी से मैं वीडियो को शुरू करूंगा। उसके पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। इसके अलावा अगर कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो, आपको उसका रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी मैंने अपने ट्रेडिंग व्यू के टर्मिनल पे बैंक ऑफ बड़ौदा का चार्ट ओपन कर रखा है। इसको अभी फिलहाल मैंने डेली टाइम फ्रेम पे सेट कर रखा है। इसकी जो आज के दिन पे क्लोजिंग प्राइस रही है फ्राइडे के दिन पे, वो दो सौ पचास रुपये साठ पैसे रही है। आप कह सकते हो करीबन ढाई सौ रुपये पे ये क्लोज हुआ है। एंड इसका 52 वीक हाई जो बना है वो है दो सौ निन्यानवे रुपये सत्तर पैसे पे। कह सकते हो कि तीन सौ रुपये पे इसका 52 वीक हाई बना है। एंड अगर आप वहाँ से इसकी करंट मार्केट प्राइस को कंपेयर करोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि स्टॉक अपने 52 वीक हाई से अभी करीबन 16 से 17% नीचे ट्रेड कर रहा है। अभी आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपके पोर्टफोलियो में बैंक ऑफ बड़ौदा का स्टॉक है, अगर है तो आपने उसे किस प्राइस पर बाय किया है। ऐसा तो नहीं कि आपने उसे 52 वीक हाई पर बाय किया है दो सौ निन्यानवे रुपये के आसपास में, एंड वहां पर अगर बाय कर रखा है तब तो आपको ये अभी करीबन 15 से 16% का लॉस दिखा ही रहा होगा। बाकी अगर स्टॉप लॉस लेके एग्जिट हो गए होगे तब तो बहुत ही बढ़िया बात है। अभी क्या हो सकता है, थोड़ा सा इसमें और गिरावट आपको देखने को मिल सकती है आने वाले दिनों में, क्योंकि अभी बजट भी पास में है एंड जब बजट का दिन पास होता है तब ये जो बैंकिंग स्टॉक्स होते हैं उनमें बहुत उठापटक होती रहती है। तो अभी ये अपने सपोर्ट जोन के पास आ रहा है, कहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन ड्रॉ कर लिए हैं। करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से जो हमें यहाँ पर सपोर्ट जोन देखने को मिल रहा है दोस्तों, वो है हमारा यहाँ पर दो सौ चालीस रुपये से लेकर के दो सौ चौवालीस रुपये के बीच में। तो अभी आने वाले दिनों में स्टॉक यहाँ तक आ सकता है एंड यहाँ पर से इसमें एक रिवर्सल के चांसेस बने हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक को इसी जोन से एक बार रिजेक्शन मिला था, जब बाद में इसका ब्रेकआउट हुआ तो ब्रेकआउट होने के बाद स्टॉक इसी जोन को यहाँ देख सकते हैं रीटेस्ट करता है। रीटेस्ट करने के बाद स्टॉक में हायर हाइज का फॉर्मेशन होता है एंड स्टॉक में एक नया हाई बनता है। लेकिन बाद में स्टॉक को यहाँ पर दो सौ पचासी रुपये के जोन पे फिर से रिजेक्शन मिला। स्टॉक जब ये फिर गिरा, फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर दो सौ चवालीस रुपये के जोन पे सपोर्ट मिला, फिर स्टॉक ऊपर तक जाता है दो सौ पचासी रुपये के जोन तक, फिर स्टॉक यहाँ पर नीचे गिरता है, फिर स्टॉक धीरे धीरे कंसोलिडेट कर रहा था एंड फिर उसके बाद इलेक्शन का रिजल्ट जिस दिन आना था उसके एक दिन पहले तो स्टॉक ने अपना 52 वीक हाई बनाया, लेकिन उसके अगले दिन पीएसयू स्टॉक्स में जब भारी गिरावट देखी गई तो आप देख सकते हैं इलेक्शन का रिजल्ट जिस दिन आना था उस दिन स्टॉक ने इसी जगह आके फिर से सपोर्ट लिया दो रुपए के जोन पे। एंड यहाँ पर से स्टॉक ने फिर से एक ऊपर की तरफ मूवमेंट दिखाई एंड फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टॉक को दो सौ पचासी रुपए के जोन पे फिर से एक बार रिजेक्शन मिला, जिसके बाद से आप देख सकते हैं स्टॉक फिर लगातार गिर रहा है। तो अभी स्टॉक को वापस से यहाँ पर दो सौ चालीस रुपए से लेकर के दो सौ चवालीस रुपए के जोन पे एक सपोर्ट मिल सकता है, जिसके बाद से इस स्टॉक में भी एक रिवर्सल पॉसिबल है। इसके साथ ही आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक ये ट्रेंड लाइन बना रखी है। स्टॉक इस ट्रेंड लाइन पर मल्टीपल टाइम सपोर्ट ले चुका है एंड ये ट्रेंड लाइन बहुत ही अच्छे तरीके से इस स्टॉक में हायर हाइस का फॉर्मेशन करने में मदद कर रही है। आप देख सकते हैं इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर फरवरी 2023 की जो कैंडल है उसका लो जोड़ा। देन इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने 20 मार्च 2023 की जो कैंडल है उसका लो जोड़ा। ये दो कैंडल्स जोड़ करके जब ये ट्रेंड लाइन बनाई, आप देख सकते हैं स्टॉक को इसी जगह पे 26 अक्टूबर 2023 को फिर से सपोर्ट मिला। तो ये ट्रेंड लाइन बहुत ही अच्छे तरीके से इस स्टॉक में एक सपोर्ट के तौर पर काम कर रही है एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक में फिर से एक बड़ा हाई बनता है। तो अभी भी जब स्टॉक यहाँ पर नीचे गिर रहा है एंड शॉर्ट टर्म में जब तक बजट नहीं आ जाता है तब तक अगर ये दो सौ चालीस रुपये का जोन यहाँ पर आने वाले दिनों में ब्रेक भी होता है तो स्टॉक के लिए ये जो ट्रेंड लाइन है यहाँ पर से एक बहुत ही बढ़िया सपोर्ट देखने को मिल सकता है। जब तक स्टॉक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ट्रेड कर रहा है तब तक इस स्टॉक में एक शॉर्ट टर्म में तेजी बनी हुई है, लेकिन अगर इस ट्रेंड लाइन को तोड़ के स्टॉक नीचे क्लोजिंग देता है तब हो सकता है कि स्टॉक में आने वाले दिनों में अगले महीने में आपको यहाँ पर कंसोलिडेशन देखने को मिले, स्टॉक एक रेंज में इस तरीके से घूम सकता है, या फिर ये जो आगे मैंने सपोर्ट जोन बना रखे हैं इनका भी यहाँ पर ब्रेकडाउन हो सकता है। तो इसीलिए ये जो ट्रेंड लाइन है ये बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर एक सपोर्ट के तौर पर काम करनी चाहिए। तो जब तक ये स्टॉक इस ट्रेंड लाइन तक आएगा आपका जो प्राइस जोन रह सकता है वो आपका करीबन दो सौ तीस रुपये के अराउंड रह सकता है। तो कुल मिला के दो सौ तीस रुपये के जोन से यहाँ पर से हमको एक बहुत ही बढ़िया रिवर्सल देखने को मिल सकता है। बाकी अगर आप इस स्टॉक को एक्यूमुलेट करना चाहते हैं तो दो सौ तीस से लेकर के दो सौ चालीस रुपये के जोन में हम लोग इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। और अगर मान लीजिए यहाँ पर वीकनेस कंटिन्यू रहती है एंड ये ट्रेंड लाइन अगर ब्रेक हो जाती है तब स्टॉक में जो आप सपोर्ट देख सकते हो वो यहाँ पर आपको दो सौ उन्नीस रुपये के जोन पे देखने को मिलेगा। ये जोन आप देख सकते हो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस के तौर पर एक्ट किया था, बाद में जब इसका यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ आप देख सकते हैं इसी जोन पर स्टॉक ने रीटेस्टिंग ली एंड यहाँ पर से स्टॉक में फिर से एक ऊपर का मूव आया था। तो इसीलिए अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है तो स्टॉक को दो सौ उन्नीस रुपये के जोन पे यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिल रहा है। अगर ये दो सौ उन्नीस रुपये का भी जोन यहाँ पर ब्रेक होता है तब स्टॉक के लिए जो हमें अगला सपोर्ट देखने को मिल रहा है वो है हमारा वन हंड्रेड नाइन्टी टू रुपीज़ के जोन पे। बाकी अभी मैं अगर रेजिस्टेंस जोन्स की बात करूं तो स्टॉक को अगर यहाँ से सपोर्ट मिले या फिर ये ट्रेंड लाइन से सपोर्ट मिले या फिर ये यहाँ पर से ही रिवर्सल ले ले करंट मार्केट प्राइस से, तो स्टॉक के लिए जो हमें रेजिस्टेंस जोन देखने को मिलेगा सबसे पहला वो है हमारा दो सौ पचासी रुपये का जोन। ये जोन यहाँ पर सबसे पहले रेजिस्टेंस के तौर पर काम करेगा। अगर इसका ब्रेकआउट होता है तब स्टॉक के लिए जो अगला रेजिस्टेंस है वो इसका 52 वीक हाई जोन है जो कि है थ्री हंड्रेड रुपीज़ का जोन।
एंड अगर थ्री हंड्रेड रुपीज़ का जोन यहाँ पर ब्रेक होता है तब स्टॉक में आपको करीबन 15 से 20 परसेंट की ऊपर की तरफ रैली देखने को मिल जाएगी। तो फिलहाल कुछ इस तरीके से आने वाले दिनों में इस स्टॉक में रेजिस्टेंस जोन काम कर सकते हैं एंड वही आपके लिए टारगेट्स रह सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, आपको उसका रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।